नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज के मुख्य समाचार के इस वीडियो में, जहां हम आपके लिए हर दिन लेकर आते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। एक एक करके 50 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में जानेंगे। वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। साथ ही आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। साथ ही वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को जरूर दबा दें और इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको दिन भर की बड़ी खबरों की जानकारी लगातार मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। बड़ा फैसला, सिम कार्ड लेने के लिए नियम में हुआ बदलाव। अब 18 साल से कम उम्र के लोगों को नहीं मिलेगा सिम। जी हां, दूरसंचार विभाग ने कहा कि भारत में नाबालिगों को सिम कार्ड जारी नहीं किए जाने चाहिए। इसका सीधा मतलब यह है कि अब 18 साल से कम उम्र का कोई भी व्यक्ति देश के किसी भी टेलीकॉम ऑपरेटर से सिम कार्ड नहीं खरीद सकता है। दूरसंचार विभाग ने कहा कि किसी नाबालिग को सिम कार्ड बेचना दूरसंचार ऑपरेटर द्वारा एक अवैध गतिविधि होगी। नया सिम खरीदने के लिए ग्राहकों को अब एक कस्टमर एक्विजिशन फॉर्म भरना होता है। यह आमतौर पर टेलीकॉम कंपनी और ग्राहक के बीच एक समझौता होता है। इस फॉर्म में अब संशोधन किया गया है, जिसके मुताबिक सिम कार्ड खरीदने की उम्र 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तो भी उसे सिम नहीं बेचा जा सकता। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो अब नहीं कराना होगा कोई टेस्ट, यह मास्क 90 मिनट में बता देगा कि आप कोरोना से संक्रमित है या नहीं। जी हाँ, कोरोना वायरस को लेकर रोज नए नए प्रयोग हो रहे हैं। दुनिया भर के वैज्ञानिकों की पूरी कोशिश इस घातक संक्रमण पर काबू पाने की है। इस कड़ी में एमआईटी और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के इंजीनियरों ने एक ऐसा मास्क डिजाइन किया है जिसे पहनने के 90 मिनट के अंदर पता चल जाएगा कि आपको कोरोना है या नहीं। जी हाँ, जैसे ही आप इस मास्क को पहनेंगे, मास्क पहनने के 90 मिनट के भीतर आपको पता चल जाएगा कि आप कोरोना से संक्रमित है या नहीं। एक रिपोर्ट में कहा गया कि यह मास्क छोटे और नष्ट किए जाने वाले ऐसे सेंसरों से बना है कि मास्क पहनने के बाद आपको सेंसर एक्टिवेट करना होगा। मास्क के भीतर पानी का एक छोटा पैकेट लगा होता है जो बटन दबाने पर पानी रिलीज करता है। इसके बाद सेंसर जमे और सूखे तत्वों को हाइड्रेट करता है, जो मास्क के भीतर सांस की बूंदों का विश्लेषण करता है और 90 मिनट के अंदर आपको रिजल्ट दे देता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो सेना को जल्द मिलेगा हंटर किलर टैंक, जो बढ़ाएगा सेना की ताकत, दुश्मन को मार गिराएगा, परमाणु बम से भी करेगा सावधान। जी हां, लंबे इंतजार के बाद रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए स्वदेशी 118 मुख्य युद्धक टैंक अर्जुन एम के वन ए की आपूर्ति के लिए ऑर्डर दे दिया है। इस टैंक में केमिकल अटैक से बचाने के लिए इसमें विशेष तरह के सेंसर लगे हैं। केमिकल या परमाणु बम के विस्फोट की स्थिति में इसमें लगा अलार्म बज उठेगा। साथ ही टैंक के अंदर हवा का दबाव बढ़ जाएगा ताकि बाहर की हवा अंदर प्रवेश न कर सके। यह दिन और रात की परिस्थितियों में और स्थिर और गतिशील दोनों मोड में दुश्मन से मुकाबला कर सकता है। क्रू मेंबर के लिए ऑक्सीजन के लिए बेहतरीन फिल्टर लगाए गए हैं। इसके अलावा इसमें कई नए फीचर्स शामिल किए गए हैं जो इस टैंक को न केवल बेहद मजबूत बनाते हैं बल्कि सटीक प्रहार करने में इसका कोई तोड़ नहीं है। अब हर गोल्ड ज्वेलरी को मिलेगी एक यूनिक आईडी, सोने की खरीद बिक्री को ट्रैक कर सकेगी सरकार, ये है नया प्लान। जी हाँ, जेवर पर हॉलमार्किंग एक तरह से यूनिक आईडी होगी, जिसे तकनीकी भाषा में हॉलमार्किंग यूनिक आईडी के नाम से जाना जाएगा। यह यूनिक आईडी उस दुकान से जुड़ी होगी जहां से जेवर बेचा जाएगा। यह यूनिक आईडी उस हॉलमार्किंग सेंटर से भी जुड़ी होगी जहां से शुद्धता का ठप्पा लगेगा। इन दो तरह की आईडी से बड़ा फायदा यह होगा कि सरकार जेवर को ट्रेस कर सकेगी कि किस दुकान और किस सेंटर से जेवर निकला है। अगर जेवर की क्वालिटी में किसी तरह की मिलावट या फर्जीवाड़ा हुआ तो ज्वेलर की दुकान और हॉलमार्किंग सेंटर पर नकेल कसना आसान होगा। जेवरों की शुद्धता बनी रहे और ग्राहकों को मिलावटी सोना ना मिले, इसके लिए सरकार हर गहना पर एक यूनिक आईडी देना चाहती है। वहीं ज्वेलरी का धंधा चलाने वाले व्यवसायियों का कहना है कि सरकार ने यह कदम आनन फानन में उठा लिया है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ऊन और मुर्गी के पंख से बनेगा पशुओं के लिए चारा व उर्वरक, वैज्ञानिकों ने विकसित की खास विधि। जी हां, भारतीय वैज्ञानिकों ने मानव बाल, ऊन और मुर्गी के पंखों जैसे केराटिन अवशिष्ट को उर्वरकों और जानवरों के चारे में बदलने के लिए एक नया टिकाऊ किफायती समाधान विकसित किया है। भारत हर साल बड़ी मात्रा में मानव बाल, मुर्गी के पंखों को अपशिष्ट और ऊन के अपशिष्ट का उत्पादन करता है। इन अपशिष्ट को फेंक दिया जाता है, जमीन में दबा दिया जाता है, लैंड फिलिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है या जला दिया जाता है, जिससे पर्यावरणीय खतरे, प्रदूषण और सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए खतरा बढ़ जाता है और ग्रीन हाउस gas उत्सर्जन में वृद्धि होती है। ये अपशिष्ट अमीनो एसिड और प्रोटीन के सस्ते स्रोत हैं जो, जो पशु चारा और उर्वरक के रूप में उपयोग किए जाने की उनकी क्षमता को रेखांकित करते हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो ध्वनि प्रदूषण पर सरकार का बड़ा कदम, जल्द ही कारों के कानफोड़ू प्रेशर हॉर्न की जगह सुनाई देगी तबला और बांसुरी की आवाजें, सरकार करने जा रही है सख्ती। जी हाँ, स्कूलों और अस्पतालों के 100 मीटर के दायरे में प्रेशर या कानफोड़ू हॉर्न बजाने पर पहले से ही सुप्रीम कोर्ट की पाबंदी है, लेकिन अब सरकार भी प्रेशर हॉर्न से पैदा होने वाले ध्वनि प्रदूषण की रोकथाम के लिए कड़े कदम उठाने जा रही है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी अब इन पर रोक लगाने के लिए नए कानून लाने जा रहे हैं। अगर ये कानून लागू होते हैं तो जल्द ही प्रेशर हॉर्न की जगह संगीत की मधुर धुनें सुनने को मिलेगी। विशेषज्ञों का कहना है कि आठ घंटे तक तिरानवे डीबी से अधिक ध्वनि के संपर्क में रहने पर कानों की सुनने की क्षमता को नुकसान हो सकता है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो बड़ी उपलब्धि, भारतीय वैज्ञानिकों ने विस्फोटकों का पता लगाने के लिए सस्ता पॉलीमर सेंसर बनाने में पाई सफलता। जी हां, भारतीय वैज्ञानिकों ने विस्फोटकों का तेजी से पता लगाने के लिए पॉलीमर आधारित सस्ती सेंसर तकनीक विकसित की है। इसकी मदद से नाइट्रो एरोमेटिक रसायनों वाले उच्च क्षमता वाले विस्फोटकों का पता लगाना आसान हो जाएगा। यह तकनीक आपराधिक जांच, बारूदी सुरंग वाले क्षेत्रों, सेना के उपयोग के लिहाज, गोला बारूद सुरक्षा अनुप्रयोगों के लिहाज से महत्वपूर्ण है। Institute of advance study in science and technology के शोधकर्ताओं ने वैज्ञानिकों के एक समूह के साथ काम करके यह पॉलीमर डिटेक्टर विकसित किया है। इसे भारतीय वैज्ञानिकों की बड़ी उपलब्धि माना जा रहा है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो राम मंदिर अयोध्या में अंतिम चरण में है राम मंदिर की नींव का काम। 2023 तक भक्त कर सकेंगे रामलला के दर्शन। जी हाँ, रामनगरी अयोध्या में मंदिर निर्माण का काम तेजी से चल रहा है। पहले चरण का काम पूरा हो चुका है, नींव का कार्य अंतिम दौर पर पहुंच चुका है। श्री राम जन्मभूमि मंदिर ट्रस्ट और इंजीनियरों की टीम ने पूरे काम को मीडिया के सामने सार्वजनिक किया है। इस दौरान ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने बताया कि राम मंदिर निर्माण की नींव भराई का काम आखिरी स्टेज पर है। अब तक छियालीस लेयर पड़ चुकी है। साथ ही चंपत राय ने यह भी बताया कि दिसंबर 2023 तक सभी भक्त रामलला के दर्शन कर सकेंगे।
यह मंदिर तीन मंजिला होगा। गर्भगृह में रामलला विराजमान होंगे तो दूसरे तल पर राम दरबार विराजित होगा। ट्रस्ट के महासचिव ने कहा कि नींव के निर्माण में दो से तीन शिफ्टों में लगातार 24 घंटे काम चल रहा है और आगे भी निर्माण इसी गति से होता रहेगा। दोस्तों, अगर आप भी राम मंदिर निर्माण से खुश हैं तो कमेंट में जय श्री राम ज़रूर लिखें। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो छात्रों के लिए खुशखबरी, अब पढ़ाई के साथ पर्यटन स्थलों का भी कराया जाएगा भ्रमण, जानिए और क्या खास है। जी हाँ, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत एक और अहम सिफारिश को शिक्षा मंत्रालय ने तेजी से आगे बढ़ाया है। इसमें छात्रों को पढ़ाई के साथ साथ देश के प्रमुख ऐतिहासिक और कला संस्कृति से जुड़े पर्यटन स्थलों का भ्रमण कराया जाना है। शिक्षा मंत्रालय ने पर्यटक मंत्रालय के साथ मिलकर देश के ऐसे सौ स्थलों की सूची तैयार की है जहाँ छात्रों को भ्रमण के लिए ले जाया जा सकेगा, जहाँ छात्रों को भ्रमण के लिए ले जाया जा सकेगा। इनमें सबसे अधिक आठ पर्यटन स्थल अकेले मध्य प्रदेश के हैं, जबकि उत्तर प्रदेश के सात और बिहार के पाँच पर्यटन स्थल शामिल है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के मुताबिक इस पहल से छात्र ऐसे स्थलों के ऐतिहासिक, वैज्ञानिक योगदान और परंपराओं आदि से भी परिचित हो सकेंगे जो अब तक वे किताबों में ही पढ़ते रहे हैं। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो घर में रखी चार बोतलों से ज्यादा शराब तो लेना होगा लाइसेंस। दस हजार की दारू के लिए सालाना चुकाने होंगे तिरसठ हजार रुपए। जी हाँ, उत्तर प्रदेश में आबकारी विभाग ने नया नियम जारी किया है। यूपी में अब घर में शराब की चार बोतल रख सकते हैं। अधिकारियों के अनुसार जिन्हें घर में बार के लाइसेंस लेना है उसके लिए भी अधिकतम लिमिट तय की गई है। शराब की पंद्रह कैटेगरी में बहत्तर बोतल ही अधिकतम रखी जा सकती है। आबकारी अधिकारियों के अनुसार इस नियम के तहत मकसद किसी का उत्पीड़न करना नहीं है, बल्कि उन लोगों को कानूनी मान्यता दिलवाना है जो घर पर अपनी निजी बार बनाना चाहते हैं। अब घर में 750 एमएल की चार बोतल शराब ही रख सकते हैं। इसमें दो भारतीय ब्रांड और दो विदेशी ब्रांड शामिल रहेगी। जो लोग इससे अधिक शराब घर में रखना चाहते हैं उनके लिए घर में बार के लाइसेंस लेना पड़ेगा। होम बार लाइसेंस के लिए एक साल की फीस बारह हजार रुपए और सिक्योरिटी डिपॉजिट इक्यावन हजार रुपए का होगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो सभी मोबाइल के लिए सिर्फ एक चार्जर होगा। यूरोपियन यूनियन का फैसला दिलाएगी कई तरह के चार्जर रखने के झंझट से मुक्ति। एप्पल को इससे है आपत्ति। जी हाँ, बात चार्जर की हो तो मार्केट में type C, type B, type A जैसे कई तरह मिल जाएँगे। अक्सर चार्जर के केबल में फर्क होने से यदि मोबाइल चार्जर भूल गया हो तो हम मोबाइल चार्ज नहीं कर पाते। सोचिए कि यदि ऐसा हो जाए कि आप एक ही चार्जर से सभी फोन चार्ज कर ले तो कैसा होगा। दरअसल यूरोपियन यूनियन ने फैसला लिया है कि वह स्मार्टफोन के लिए एक यूनिवर्सल चार्जर का नियम लागू करेगी। इससे अब अलग अलग ब्रांड के फोन के लिए अलग अलग चार्जर की जरूरत नहीं होगी। आप एक ही चार्जर से सारे फोन को चार्ज कर सकेंगे। हालाँकि इस फैसले से एप्पल कंपनी खुश नहीं है, जहाँ यूरोपियन कमीशन का कहना है कि इससे इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट को कम करने में मदद मिलेगी। वहीं एप्पल का मानना है कि अगर ऐसा किया जाता है तो इससे इनोवेशन रुक जाएगा और प्रदूषण बढ़ेगा। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो 24 और मिराज 2000 लड़ाकू विमानों को खरीदने जा रहा है भारत। एयर स्ट्राइक व कारगिल में दिया था पाक को दर्द। जी हाँ, जिस मिराज 2000 लड़ाकू विमानों ने कारगिल युद्ध का पासा पलट दिया था, जिसने पाकिस्तान के धरती में घुसकर जैश के आतंकी ठिकानों को ध्वस्त किया था, उस बेड़े की ताकत और बढ़ने वाली है। भारतीय वायुसेना 24 सेकेंड हैंड मिराज के साथ अपने लड़ाकू बेड़ों को और मजबूत करने वाली है। मामले से परिचित लोगों ने कहा कि भारतीय वायुसेना चौथी पीढ़ी के लड़ाकू विमानों के अपने पुराने बेड़े को मजबूत करने के प्रयास में the salt aviation द्वारा बनाए गए 24 सेकेंड हैंड मिराज 2000 लड़ाकू विमानों का अधिग्रहण करने और साथ ही विमान के अपने दो मौजूद स्क्वाड्रनों के लिए सुरक्षित पुर्जे भी हासिल करने की तैयारी में है। और अगली बड़ी खबर की बात करें तो मध्य प्रदेश में बेघरों को मिलेगी जमीन, सीएम शिवराज सिंह चौहान ने दिया भू अधिकार योजना बनाने के निर्देश। जी हां, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि मैंने मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना बनाने के निर्देश दे दिए हैं। इस योजना का लक्ष्य रहेगा कि हम चिन्हित करके जिन लोगों के पास रहने का भी जगह नहीं है उन्हें रहने की जमीन का टुकड़ा उपलब्ध कराएं। वैसे भी आजकल हम जमीन माफियाओं से छुड़ा रहे हैं। इससे पहले सीएम शिवराज सिंह चौहान के निर्देशों पर इंदौर में प्रशासन ने भू माफियाओं के खिलाफ अभियान शुरू किया और अवैध निर्माण गिराकर करीब अड़तीस एकड़ सरकारी जमीन मुक्त कराई। इस भूमि का बाजार मूल्य एक हजार करोड़ रुपए से अधिक है। आम जनता को इससे फायदा होगा। अब सरकार की तरफ से बेघरों को घर बनाने के लिए फ्री में जमीन मिल सकेगी। दोस्तों, आज की खबरों में बस इतना ही। इसी तरह हर रोज काम की खबरें जानने के लिए आप हमेशा हमारे साथ जुड़े रहें। हमारे साथ जुड़ने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा लें और साथ ही इस घंटी को भी दबाएं ताकि आपको हर खबर की सटीक जानकारी मिल सके। जय हिंद, जय भारत।